हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों ने Parsi धर्म के बारे में तो सुना ही होगा। Parsi धर्म में एक parsi new year, जिसे हिंदी में पारसी नव वर्ष भी बोला जाता है, यह एक त्यौहार आता है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस त्यौहार के बारे में ही पूरी जानकारी दूंगा। यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या मान्यता है, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही videos टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Parsi समुदाय के लिए पारसी नव वर्ष आस्था और उत्साह का संगम है। एक दौर था जब Parsi समाज का एक बड़ा समुदाय हुआ करता था, लेकिन बदलाव के इस दौर ने हमसे हमारे दूर कर दिए। कई ने कैरियर और बेहतर पढ़ाई के कारण बड़े शहरों की ओर रुख किया, तो कुछ ऐसे भी हैं जो आज भी समाज को जीवित रखे हुए हैं। अगस्त माह में Parsi समाज का नववर्ष मनाया जाता है, मतलब न्यू ईयर। इस वर्ष यह त्यौहार 16 अगस्त को मनाया जा रहा है। इस दिन संडे है। बदलते वक्त ने Parsi धर्म में भी जिंदगी ने कई खट्टे मीठे अनुभव कराए, लेकिन हमारे संस्कार ही हैं जिसके दम पर आज भी अपने धर्म और इससे जुड़े रीति रिवाजों को संभाले हुए हैं। 1380 ईस्वी पूर्व जब ईरान में धर्म परिवर्तन की लहर चली तो कई पारसियों ने अपना धर्म परिवर्तित कर लिया, लेकिन जिन्हें यह मंजूर नहीं था वे देश छोड़कर भारत आ गए। यहाँ आकर उन्होंने अपने धर्म के संस्कारों को आज तक सहेजे रखा है। सबसे खास बात यह है कि समाज के लोग धर्म परिवर्तन के खिलाफ होते हैं। अगर Parsi समाज की लड़की किसी दूसरे धर्म में शादी कर ले तो उसे धर्म में रखा जा सकता है, लेकिन उसके पति और बच्चों को धर्म में शामिल नहीं किया जाता है। ठीक इसी तरह लड़कों के साथ भी होता है। लड़का भी यदि किसी दूसरे समुदाय में शादी करता है तो उसे और उसके बच्चों को धर्म से जुड़ने की छूट है, लेकिन उसकी पत्नी को नहीं। समाज का कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे शहर या देश से यहाँ आता है तो उसके रहने और खाने की व्यवस्था पूर्ण आस्था और सेवा भाव से समाजवासी करते हैं। समाज के लोगों को एक सूत्र में पिरोए रखने के लिए उन्होंने कभी भी गलत राह नहीं पकड़ी। आज भी Parsi समाज बंधु अपने धर्म के प्रति पूर्ण आस्था रखते हैं। नववर्ष और अन्य पर्वों के अवसरों पर लोग Parsi धर्मशाला में जाकर पूजन करते हैं।
Parsi समुदाय धर्म परिवर्तन पर विश्वास नहीं रखता। यह सही है कि शहरों और गांवों में इस समाज के कम लोग ही रह गए हैं। खासकर युवा वर्ग ने कैरियर और पढ़ाई के सिलसिले में शहर छोड़कर बड़े शहरों की ओर रुख कर लिया है। लेकिन हाँ, कुछ युवा ऐसे भी हैं जो अपने पेरेंट्स की केयर करने आज भी उनके साथ गांव में रहते हैं। दोस्तों, भगवान प्रोफेट जरसतू का जन्म दिवस 24 अगस्त को मनाया जाता है। नववर्ष पर खास कार्यक्रम नहीं हो पाते, इस वजह से 24 अगस्त को पूजन और अन्य कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। यह दिन भी Parsi पर्वों में सबसे खास होता है। उनके नाम के कारण ही Parsi लोगों को जरथुस्त्री कहा जाता है। पारसियों के लिए यह दिन सबसे बड़ा होता है। इस अवसर पर समाज के सभी लोग Parsi धर्मशाला में इकट्ठे होकर पूजन करते हैं। समाज में वैसे तो कई खास मौके होते हैं जब सब आपस में मिलकर पूजन करने के साथ खुशियां भी बांटते हैं, लेकिन मुख्यतः तीन मौके साल में सबसे खास हैं। एक खोरदाद साल, दूसरा प्रोफेट जरसथु का जन्मदिवस और तीसरा 31 मार्च। इराक में कुछ सालों पहले आए अनुयायी 31 मार्च को भी नववर्ष मनाते हैं। नववर्ष Parsi समुदाय में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। धर्म में इसे खोरदाद साल के नाम से जाना जाता है। पारसियों में एक वर्ष 360 दिन का और शेष पाँच दिन गाथा के लिए होते हैं। गाथा यानी अपने पूर्वजों को याद करने का दिन। साल खत्म होने के ठीक पाँच दिन पहले से इसे मनाया जाता है। इन दिनों में समाज का हर व्यक्ति अपने पूर्वजों की आत्म शांति के लिए पूजन करता है। इसका भी एक खास तरीका है। रात साढ़े तीन बजे से खास पूजा अर्चना होती है। धर्म के लोग चांदी या स्टील के पात्र में फूल रखकर अपने पूर्वजों को याद करते हैं। Parsi समाज में अग्नि का भी विशेष महत्व है और इसकी खास पूजा की जाती है। नागपुर, मुंबई, दिल्ली और गुजरात के कई शहरों में आज भी कई सालों से अखंड अग्नि प्रज्वलित हो रही है। इस ज्योत में बिजली, लकड़ी, मुर्दों की आग के अलावा तकरीबन आठ जगहों से अग्नि ली गई है। इस ज्योत को रखने के लिए भी एक विशेष कमरा होता है, जिसमें पूर्व और पश्चिम दिशा में खिड़की, दक्षिण में दीवार होती है। Parsi नववर्ष का त्यौहार दुनिया के कई हिस्सों में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है, जिसमें Iran, Pakistan, Iraq, Bahrain, Tajikistan, Lebanon और भारत में भी यह दिन विशेष तौर पर मनाया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको Parsi धर्म से रिलेटेड Parsi नव वर्ष त्यौहार के बारे में एक एक जानकारी दे दी होगी। यह कब है, इस साल क्यों मनाया जाता है, Parsi धर्म जो धर्म है इसका क्या इतिहास रहा है, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी मैंने दे दी होगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव में इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये यूजफुल जानकारी मिल सके। और कमेंट बॉक्स में आप Parsi धर्म के बारे में कुछ भी कहना चाहते हैं, अपना कोई भी राय देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बता सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही videos time to time और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।